हेलो दोस्तों आपका स्वागत है अपना यूट्यूब चैनल इज्जु की लाइफ में आज मैं आप लोगों को पस्वों को गवधार की बीमारी हो जाती है उसके बारे में मैं बताना चाहता हूं मैं अपना एक की है तो इनसे बात करने के बाद यहीं पता चला कि इसका लाइलाज है बहुत सा चांस कम ऐसे को देखने को मिला है किसी-किसी पसु को शेट कर जाती है जाए बहुत दिनों पहले हमारे मुन्ना खान डेरी फार्मर जी के गाय भी थी एक उनके पास तो सेट कर गई थी और उन वीडियो अच्छा लगए तो लाइक और शायर करना ना बूलें तो चलिए देखते हैं तो यह देखिए यह फर्स्ट लेक्रीशन में भाएंस तयार है लगभग सात मंत की जाविन है 50% मुर्रा है इसके मां को सेमन दिया गया था मुर्रा असलता तो थोड़ी बहुत इसको कि तरह तो आप देखिए इसको देशी तरीके से बांदा गया है यह यह चाता है इस रहー से आप रास्ता और पिखाने के रास्ते से एक गैप बन जाती है ताकि सिर्फ लुड़ ना पड़े इसका बैट जाने से लोड़ पड़ जाता है लोड पड़ने के वज़ए से यह गवथार बाहर आने लगती है तो यह प्राउब्लम होता है तो इसका दूसरा इलाज आपो औरको सबसे पहले तो आप इस तरह का बांदेए दूसरा आप जहां पर यह आप बैठती है जैसे खाने के बाद बैठती है लगवाद 6-7 इंच का डाउन करें ताकि उसको ज्यादा प्रेशर भी नाये और इस तरह का बैक साइड में प्रेशर नाये और आगे की तरह लूज कर ये खड़ी रहे तो अभी आपने सिर्फ दो निसके सुने देशी जो की पहला है इस तरह का बांद दें दूसरा आगे की पोर्शन को थोड़ा डाउन कर दें तीसरा आपको मैं एक और बता दूँ के भख्रा सेंदूर आता है जो रेट कलर का सेंदूर आता है भख्रा नाम से उसको उस बाहर जैसे ही बाहर गवथार आए उसी गवथार के उपर आप लगभख पचास क्राम उसे उपर डाल दें ताके वो शिकूड के अंदर ले लेगा यह एक तीस्तरा नुस्ता है आप इसको भी यूट कर सकते हैं तो आपको चौथा नुस्ता भी बता दूँ के बिहार में कि अब है कन जाए शराब बंदी हो गई है तो यह कौना पोसिबल नहीए सख कािंदे बट तो बिहार के जो अदरवाइस और ऋसे बैख असे लिए तो उनके लिए वह पोसिबल होना ये है कि अभर्म होना या शराब को जो भी हो जिसमें अल्कोहल हो उसको लेने हांत में ठ जादा नाप छिते हैं नहीं तो नुखसान हो सकता है जब हलका सा महमुली इस तरह से पानी पढ़ाया जाता है किसी को उस तरह से आप इसको हलका सा अल्कोहल छित जें ताकि वो सिकुड कर अंदर ले लेगा तो अभी आपने चार्म उसके सुनें जो कि पहला भांग दें तुछा आगे की और डाउन कर दें ताकि पीछे प्रेशन ना बने और गवथार बाहर ना आया और तीसरा सेंदूर जो हो सेंदूर दान दें थोड़ा सा 50 ग्राम उससे भी थोड़ा भू कंट्रोल हो सकता है और तो मेरा मानना ये है के इसका लाइलाज हे इसका कोई इलाज नहीं है आप सिर्फ थोड़े दिनों तक कंट्रोल सकते हैं तो मेरा सुझाओ लाश्ट में यह मैं बोलू कि आप इस तरह की भैंस या गाय को ना रखें बेच दें किसी तरह भी बेच दें उसको अपने भी से अपनी राय दे सकते हैं तो दोस्तों वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और शेयर करना ना भूने थांक्स पर वार्चिंग फिर मिलेंगे